Dosto aaj ke is video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन को फुल reset कर सकते हैं। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम किसी को अपना फ़ोन सेल करते हैं या कई बार हमारा फ़ोन जो है वो ठीक से वर्क नहीं करता है या वो हैंग होने लगता है, तो ऐसे में कई बार हमें अपने फ़ोन को reset करने की ज़रूरत पड़ती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोन को बहुत ही आसानी से reset कर सकते हैं, चाहे आपका फ़ोन किसी भी ब्रांड का हो। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है अबाउट फ़ोन, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आप नीचे की तरफ यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा है बैकअप एंड reset. अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिलता है तो उसके लिए आपको बैक आना है और आपके फ़ोन में ये देखिए यहाँ पर लिखा है एडिशनल सेटिंग्स, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो वो ऑप्शन आपको हो सकता है यहाँ पर आपको दिख जाए। अगर यहाँ पर भी आपको नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, आपको देखिए यहाँ पर लिखा है सर्च सेटिंग्स, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है reset. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह ऑप्शन हमें दिख गया है बैकअप एंड reset, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है लोकल बैकअप्स, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपसे आपका पासवर्ड मांग रहा है तो आपको अपने पासवर्ड को यहाँ से कंफर्म करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है backup your data settings and apps. तो अगर आप अपने डाटा का बैकअप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर बैकअप पर क्लिक करना है, तो आपका बैकअप बन जाएगा। उसके बाद आपको बैक आना है। उसके बाद अगर आप अपने डाटा का बैकअप अपनी गूगल ड्राइव में लेना चाहते हैं तो उसके लिए देखिए यहाँ पर लिखा है गूगल बैकअप एंड reset. तो आपको यहाँ पर बैकअप माई डाटा पर क्लिक करना है और इसे यहाँ से इनेबल कर देना है। उसके बाद बैक आना है। उसके बाद यहाँ पर बैकअप अकाउंट पर क्लिक करके आपको उस जीमेल अकाउंट को यहाँ से चूज़ कर लेना है जिसमें आप बैकअप लेना चाहते हैं। तो मैं इसे चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद ओके कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है automatic restore when reinstalling an app restore backup settings and data. तो अगर आप चाहते हैं आपका जो डाटा है वो ऑटोमेटिक रिस्टोर हो जाए तो आपको यहाँ से इसे इनेबल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर गूगल अकाउंट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है बैकअप टू गूगल ड्राइव, इसको आपको यहाँ से इनेबल कर देना है और अकाउंट पर क्लिक करके आपको उस जीमेल अकाउंट को चूज़ कर लेना है जिसमें आप बैकअप लेना चाहते हैं। उसका देखिए मेरा जो मोबाइल है वो यहाँ पर शो हो रहा है Redmi Y3 backup, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर app data, SMS text, device settings, call history, इन सब का बैकअप हमारी गूगल ड्राइव में बन जाएगा।
उसके बाद जैसे आप बैकअप नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपका जो बैकअप है वो आपकी गूगल ड्राइव में बन जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है erase all data factory reset, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है ResetPhone, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है कंफर्म योर पासवर्ड, यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड एंटर कर देना है। अगर आपने अब पैटर्न लॉक लगा रखा है तो आपको वहाँ पर पैटर्न लॉक डाल देना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट स्टेप के लिए कुछ सेकंड यहाँ पर आपको वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ सेकंड यहाँ पर वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आप ओके पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन जो है वो reset हो जाएगा और उसमें आपका जो भी डाटा होगा, फ़ोटो, वीडियोस, ऐप्स, कॉन्टैक्ट, जो भी आपका डाटा होगा वो सब इरेज हो जाएगा और आपका जो फ़ोन है वो पहले जैसी कंडीशन में आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह आप अपने किसी भी फ़ोन को बहुत ही आसानी से reset कर सकते हैं। I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.